बंगाल के चंडाल लोग ही चानक के हैं अगर आप बुद्ध भासा यानि के पाली भासा, मगद भासा या कौसली भासा जिसको पाली बोलते हैं कौसली थी पहले फिर मगदी हुई फिर पाली बनी अब हिंदी है इस भासा को अच्छे तरह जानते हैं तो बंगाल के चंडाल लोग ही चानक के हैं ये बात बिल्कुल 200% सही है चंडाल का जो अर्थ होता है पाली के अंदर वो होता है चंदर प्लस मंडल यानि चंदर प्लस मंडल चंद जो बोलते हैं चंद बोलते हैं चांद को और मंडल बोलते हैं आभा को पाली के अंदर जो आपने देखा होगा कि जब फुल मून होता है तो चंद्रमा के उपर एक गोल घेरा बंता है कबी आप सर्द पूंडमा पे जाbons देखेंगे तो चंद्रमा के चारतरफ पर बहुत बड़ा औरा बनता है, घेरा बनता है, सफेद रंगा बलकुल, उसको बोलते हैं, आभा बोलते हैं उसको, भा माने होता है चमकीला पाली में और आभा माने जो पूरी तरह से आया हुआ हो, और जो चंद्रमा के चारतरफ होता है उसको च चंद और मंडल यानि चंदर और मंडल तो उससे बना है चंद मंडल यानि चंडाल चंडाल वो लोग हैं जो पूरण मास्यों पूरी आभा रखते हैं मगर मनुस्य कैसे आभा रखता है नीचे मनुस्य आभा रखता है ऐसे कि अगर वो विपस्णा करे साधना करे और धम की ब कि उनके मुख मंडल के चारो तरफ एक औरा एक चमक रहती थी हम ऐसा क्योंकि वो सच्चाई की वो इमानदारी की और वो मेहनत की और उनके शुद्ध होने की चमक थी उस औरा का आज तक जवाब नहीं है जो चारो तरफ घेरा उनका आता है इसलिए फोटो में वो औरा बनाय की अंदर ही महिलाओं को विपस्टना करके सुद्ध होने की अनूमती थी जो भग्वान बुद्ध ने जो भगवान बुद्ध ने उस समय दी और भहुत सारी महिलाएं उस समय अपने चंद मंडल से दापराप्त किया और बहुत ज़्यादा उनके ओरा उनका रहा है चंडी बोलते हैं आपने नाम सुना होगा अवंती के राजा थे अवंती उज्जेन के आसपास का एरिया है वहाँ के राजा थे चंड पजोत यानि चंड पजोत का मतलब हो गया जो चंड की तरह प्रजलित होते हैं चंड मा की तरह प्रजलित होते हैं जबकि यहाँ चंड का मतलब बाद में आते आते बना दिया कि बहेंकर, बहेंकर नहीं है इसका मतलब, इसका मतलब है चंड की तरह, चंड की तरह, चंड की तरह, वही आपने देखा होगा, जो चंडी गड़ है, चंडी गड़ जो शहर है, चंडी गड़ शहर में गड़ जो बोलते हैं घह जितने भी है वो बात में गड़ बने तो चंडी गड़ जो है वो उस महिला के नाम पर है जिसके औरा यानि जिसके आभा बहुत ज़्यादा रही चंडी जैसी आभा रही और जो बहुत ज़्यादा उस समय भिक्णी रही होगी या हिंदी भासा में कहें तो चंदर् का मतलब आज की भाहसा में चंट भी बोलते हैं जो तेज तरह लोग होते हैं उनको चंद्ड कुल बोलते हैं इसे प्रकाद चंडाल कुल होता है यानि कि ऐसा पूरा परिवार जिसमें अधिकतर लोग बहुत ज़्यादा ग्यानी हो और अरत हो या सगदागामी हो या अनागामी हो जो भी हो मतलब उन्होंने कोई ना कोई धम में ऐसा इस्थान प्राप्त किया है उस कुल में उस पूरे कुल का नाम ही चंडाल कुल पढ़ गया और चंडाल कुल इसलिए पढ़ा है क्योंकि उनकी आभा बहुत ज़्यादा हो गई उसको नीच कुल भी बोला गया बाद में नीच कुल का मतलब है नीच का मतलब होता है नित्य कुल यानि कि जो नित्य को प्राप्त हो गए पाली में निच का मतलब होता है नित्य, नित्य कुल तो इस तरह से अरत हुए लोग चंडा लोग होते हैं एक सब्द होता है चंडिक, चंडिक का मतलब होता है चंडिक के या चानक के, बाद में इसको चानक बोला गया, इसका मतलब है जिसमें ये भाव हो, जिसके अंदर चंडरमा जैसी शांती का भाव हो, उतने ज्यादा औरा हो ता ज्यादा ग्यान हो, उसको चंडिक बोलते हैं, इस चंडिक को बाद में चानक या चानक के बुला गया और ये एक knowledge की degree होती है यानि जिसमें चंदरमा की आभा जैसा गुण है वो उसकी degree हो गई उस degree के कारण ही चानक पड़ा और चानक के बहुत होते हैं चानक के एक नहीं होता जो उस आभा को प्राप के लेता है ये एक degree है वो चानक के हो जाता है इसलिए जो चानक के लोग हैं जो चंडा लोग हैं वही चानक के हैं ये बात 200% ठीक है धन्यवाद हुआ हुआ है